Hello friends, welcome back to my YouTube channel. This is Siddhant Panwar and I welcome to all of you. See, today's topic is the second part of killing of Abhimanyu, or we can say martyrdom of Abhimanyu. इससे पिछले वाले पार्ट में अपन ने बात की थी कि किस प्रकार से जो उसका ताऊश्री थे युधिष्ठिर अभिमन्यु के, उन्होंने उसको परमिशन दी थी व्हील ट्रैप को पेनिट्रेट करने के लिए, ठीक है। तो इस वाले पार्ट में हम उसी पार्ट से कंटिन्यू रखेंगे अपनी स्टोरी को। अब जिसमें क्या होता है कि अभिमन्यु उनसे सातों महायोद्धाओं से वीर जो वीर पुरुष थे उस युद्ध में, कर्ण है, अपने द्रोणाचार्य है, दुर्योधन है, दुशासन है, शकुनी है और कृपाचार्य है, अश्वत्थामा है, इन सभी से वो अकेला ही युद्ध करता रहता है। तो इसके बाद में जब बात यहाँ तक पहुंच जाती है कि वो सारे एक साथ में आकर के उसके ऊपर हमला करने लग जाते हैं, ठीक है। तो जो अभिमन्यु है वो कहता है कि I am a disciple of Vasudev Krishna. उसने कहा कि मैं वासुदेव कृष्ण का शिष्य हूँ और मैं इस तरीके से आप जो ये करने आए हो, ये मतलब कायरता का कार्य जो डस्टर्ड आप कर रहे हो, ये कायरता वाला कार्य जो आप कर रहे हो, इससे मैं बिल्कुल भी भयभीत नहीं हुआ हूँ, ठीक है। और जो वासुदेव कृष्ण हैं उन्होंने मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से युद्ध कौशल में एडिफाई किया है, युद्ध कौशल मुझे एडिफाई मीन्स सिखाया है, ठीक है। अब दुर्योधन उसको कहता है कि हे असभ्य बालक, इस तरीके से अपने शब्दों के बाण मत चलाओ और हमसे युद्ध करो। तो इसके ऊपर जो अपना अश्व, क्या नाम उसका, सॉरी, जो अपना ये अभिमन्यु था, उसने क्या क्या किया कि अपने जो अपना जो बाण थे, अपने जो धनुष था, उससे उसके तरफ, दुर्योधन की तरफ अपने तीर चलाए, ठीक है। तो इसके बाद में दुर्योधन ने सभी से, सभी महायोद्धाओं से कहा कि मुझे इस बच्चे का, इस असभ्य लड़के का, जिसकी ओनली सोलह साल की एज है, मुझे इस लड़के का शव चाहिए किसी भी कंडीशन में, किसी भी हालत में, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद में जो कृपाचार्य थे उन्होंने एक ऐसा बाण चलाया, ऐसा तीर चलाया तो जाकर के सीधा अभिमन्यु के रथ के पहिए पर लगता है, ठीक है। यहाँ पे जो रथ है उसका एक बेहतरीन वर्ड आपने देखा होगा, कई बार पेपर्स में पूछा हुआ वर्ड है ये, C H A R I O T, chariot means रथ, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद में उसका जो रथ है वो टुकड़ों में बट जाता है और जो अभिमन्यु था वो रथ से आकर के जमीन पर गिर जाता है, ठीक है। अब ये अभी तो आपने देखा कि किस प्रकार से वो जो सारे डेक्स्ट्रस योद्धा थे, जो निपुण थे बिल्कुल युद्ध कला में, D E X T E R O U S, dexterous is a word which means किसी कार्य में किसी आदमी का निपुण होना, ठीक है। तो जब वो सारे योद्धा उससे युद्ध कर रहे होते हैं और कृपाचार्य ने उसके रथ के पहिए को एक ऐसे बाण से ज़मीन पर धराशायी कर दिया था उसको, ठीक है? तो अभी जो अपना पार्ट है, इसमें हम देख रहे हैं कि इसके बाद में वो सारे योद्धा अपने अपने हाथों में अपने अपने रथ से bare swords S W O R D S swords means होता है तलवारें, ठीक है? स्वॉर्ड्स लेकर के नीचे उतरते हैं अपने अपने रथ से और उसको चारों तरफ़ से कॉर्डन कर लेते हैं C O R D O N cordon means घेरना। ये वर्ड आपने कई बार देखा होगा, अपनी जो इंडियन आर्मी है सीआरपीएफ वगैरह जो होती हैं, बॉर्डर पे भी कई बार टेररिस्ट को कॉर्डन कर लेती हैं, चारों तरफ़ से घेर लेती हैं, ठीक है? तो वो सारे महायोद्धा जो थे, सातों के सातों महारथी, जो कि युद्ध कला में बिल्कुल डेक्स्ट्रस थे, वो क्या करते हैं, उसे चारों तरफ़ से घेर लेते हैं, ठीक है? और अपनी अपनी बेयर स्वॉर्ड्स यानी कि नंगी तलवारें अपने अपने मयान में से निकालते हैं। मयान means S H E A T H A word है, बहुत अच्छा वाला। तलवारें किसमें रखी जाती हैं? मयान में। आपने ये अच्छे तरीके से देखा है। कई बार एसएससी ने एग्ज़ाम में पूछा ये question an instrument where the swords are kept कि एक ऐसा जगह या ऐसा उपकरण जिसमें नंगी तलवारों को रखा जाता है, वो क्या होता है अपना sheath S H E A T S ठीक है? अब इसके बाद में क्या करते हैं कि सबसे पहले अंगराज कर्ण आता है। जब उसे घेर लिया जाता है तो अंगराज कर्ण सबसे पहले आता है और स्वॉर्ड्स को जो उन सभी के पास में थी एक एक करके ऑर्डर करता है कि इसके स्टैब कर दो, इसको क्या कर दो, घोंप दो, इसके पेट में से तलवार को स्टैब कर दो। S T A B stab means होता है घोंपना, ठीक है? और कई बार आपने ये देखा भी होगा कि यंग जनरेशन के बच्चे होते हैं, वो अपनी अपनी टी शर्ट के पीछे उनके एक नेम वेम भी लिखे रहते हैं कि स्टैबर मत करो, पीछे से तलवारें मत चलाओ मतलब घोंपो मत, ऐसे कुछ कह, कहते रहते हैं, वो लिखे रहते हैं उनके ऊपर, ठीक है? तो आगे देखते हैं अभी, जब इसके तलवार वो स्टैब कर देते हैं सारे योद्धा एक एक करके अपने अपने नंबर से तो जो abhimanyu था वो अपने पिताश्री को याद करके बहुत ही तेज गुस्से में और दुख के मारे पेन में स्क्रीम करता है, चिल्लाता है, ठीक है? अब आप तो जानते ही हो कि हिंदू धर्म में पिता, माता और बच्चे का जो आपस में लगाव होता है वो एक अच्छे लेवल का होता है, ठीक है? तो इसके बाद में अर्जुन जो कि सुशर्मा के साथ में युद्ध करते हुए युद्ध युद्ध भूमि से बहुत दूर निकल गया था, वो वहाँ पे वासुदेव कृष्ण से कहता है कि केशव, मुझे कुछ एंग्विश सा फील हो रहा है, चिंतित सा मेरे को ऐसा लग रहा है कि जैसे कुछ युद्ध भूमि में अकुशल चीजें घटित हो गई होंगी, अप्रिय चीजें घटित हो गई होंगी, ठीक है? तो इससे वासुदेव कृष्ण कहते हैं कि ठीक है, मैं रथ रोक लेता हूँ, अपन युद्ध भूमि की तरफ़ चलते हैं। तो जब उन्होंने कायर योद्धा जो थे, डस्टर्ड योद्धा जो थे, वीर उनके कौरव वंश के और कर्ण भी, अपना शकुनी भी, ये जो डस्टर्ड योद्धा थे, इनको वो कहता है, abhimanyu कहता है कि हे योद्धाओं, आपको मैं इस कायरता भरे कार्य के लिए कभी क्षमा नहीं करूँगा और मैं ही क्या, आने वाला जो इतिहास है, आने वाली जो अपनी वंश है, जो पीढ़ियाँ हैं, वो आप सभी को ये मानेंगी कि जो मैं हूँ, मेरा वध इन कायर लोगों ने बहुत ही गलत तरीके से, कायरतापूर्ण तरीके से किया है, ठीक है? और ऐसा कहने के बाद में वह तेज चिल्लाता है दर्द के मारे। क्लियर है? यहाँ तक जो उसने बोला कि वो दर्द के मारे चिल्लाता है तेज़ी से और अब इसके बाद में एक बार अपने माता और पिता दोनों को प्रणाम करता है और इसके बाद में मर्टियर डोम मीन्स वीर गति को प्राप्त हो जाता है, ठीक है? यहाँ पे एक वर्ड और लिखा हुआ है M A R T Y R martyr means होता है शहीद। मर्टियर और मर्टियर डोम दोनों में डिफरेंस होता है, देखो। किसी नोबल कार्य के लिए, किसी नोबल वर्क के लिए किसी लोगों की जब डेथ हो जाती है, कुछ लोगों की तो उनको अपन क्या बोलते हैं? मर्टियर, ठीक है? और युद्ध भूमि में जो होते हैं शहीद, उनको अपन क्या बोलते हैं? मर्टियर डूम, क्लियर? तो इसके बाद में जैसे ही वो पहुँचता है अर्जुन, उसके पुत्र को वीर गति के प्राप्त होने के बाद में जब संध्या हो जाती है डस्क के टाइम में, डस्क is a word अपन पहले के टाइम में इसे रिलेट करें तो ये कह सकते हैं कि जब पहले के टाइम में गाय अपने वापस घरों तक पहुँचती थी तो वो संध्या का टाइम हो जाता था, इसलिए उसे क्या बोलते हैं? गोधूली का टाइम बोला जाता है, ठीक है? इंग्लिश में इसे अपन डस्क बोलते हैं। और जब वो वापस से अपने शिविर में पहुँचता है, कैंप में पहुँचता है, तो वहाँ पर वो क्या स्मीयर देखता है, क्या फैला हुआ फील करता है वो। वहाँ पे चारों तरफ़ एक ग्लूमी एटमॉस्फेयर यानी कि सैड वाला एटमॉस्फेयर वातावरण स्मीयर हो रखा था, ठीक है, फैला हुआ था। और वो जाकर के सबसे पूछता है, अपने भ्राताश्री से भी पूछता है कि आप सभी इतने दुखी दुखी क्यों बैठे हो, ग्लूमी क्यों बैठे हो, सैड क्यों बैठे हो, मुझे रीजन बताइए आप सभी के इस तरह इस प्रकार से सैड होने का, ठीक है। लेकिन जब वो देखता है इधर उधर नजर दौड़ा करके तो सभी अपनी अपनी नजरें नीचे कर लेते हैं, ठीक है। फिर वो एक एक करके सभी से पूछता है तो सभी अपनी नजरें झुका लेते हैं। लेकिन इसके बाद में जब वो थोड़ा और अंदर जाता है तो उसे वहाँ पे एक कॉर्पस दिखा दिखता है। कॉर्पस मीन्स शव, ठीक है। इसका एक बेहतरीन सा वर्ड एक और है, C A D A V E R cadaver. It means क्या होता है, इसका मीनिंग भी होता है शव, डेड बॉडी भी अपन कह सकते हैं। और इसके बाद में वो क्या करता है, इसके बाद में जब वो चारों तरफ़ देखता है तो जो abhimanyu का जो थ्रोन था, जो गद्दी थी, उसे भी वो खाली पाता है, ठीक है? और जब वो खाली पाता है तो उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, उसे वैक्स आता है। वो क्यों गुस्से में आता है कि उसे पता चलता है कि किसी ना किसी तरीके से, इतना निर्दयी तरीके से उसे मारा गया है और कायरतापूर्ण तरीके से ही मारा गया होगा, क्योंकि abhimanyu तो अपने आप में बहुत ही बेहतरीन वाला अच्छे लेवल का क्या था, योद्धा था, ठीक है। और इसके बाद में उसे जब वैक्स आता है, गुस्सा आता है, तो वो अपनी नज़रों को ऊपर उठा करके बहुत गुस्से में देखता है और एक प्लीज करता है, प्रतिज्ञा करता है। क्या प्रतिज्ञा करता है कि मैं कल सूर्यास्त से पहले जयद्रथ का सिर धड़ से अलग कर दूँगा। क्यों किया उसने ऐसी प्रतिज्ञा? उसने ऐसी प्रतिज्ञा इसलिए की क्योंकि जब उसने रीजन पूछा कि ऐसा क्यों हुआ कि abhimanyu का वध हो गया, abhimanyu वीरगति को प्राप्त हो गया, तो उसके लिए युधिष्ठिर ने बताया कि हम सभी तो चक्रव्यूह में उसके साथ साथ चल रहे थे पीछे, लेकिन जो महादेव के आशीर्वाद से सुसज्जित जयद्रथ था, उसने हमें अबैट, सॉरी, उसने हमें एंटर नहीं करने दिया, हमें प्रवेश नहीं करने दिया, जो कि इन सारे कौरवों की जो महायोद्धा थे सातों, जिन्होंने वीरगति को प्राप्त करवाया abhimanyu को, इसको वध करने के लिए वो अबैट कर रहे थे जयद्रथ। तो जब उसे रीजन पता चला कि मेन रीजन अपने abhimanyu की वीरगति को प्राप्त होने का जयद्रथ था, तो उसने ये प्रतिज्ञा ली थी, शपथ ली थी, प्लेज किया था कि मैं कल सूर्यास्त से पहले इसको बी हेडेड कर दूँगा, मीन्स उसका जो सर था वो धड़ से अलग कर दूँगा, ठीक है। और अगर मैं ऐसा नहीं कर पाया तो सेल्फ इमोलेट कर लूँगा, यानी कि अपने आप को अग्नि को अभिभूत कर दूँगा, मैं खुद को अग्नि में डाल दूँगा, अपने आप को अग्नि समाधि दिला दूँगा, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा वाला वर्ड है self immolate, I double M O L A T E, it means आत्मदाह, खुद ही अपने आप को अग्नि के हवाले कर देना, ठीक है। तो ये जो पार्ट था बहुत ही अच्छे वोकेबलरी से मैंने इसको सुसज्जित किया है, डेकोरेट किया है। I hope कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो और इस प्रकार से किसी और स्टोरी पे भी अगर आपको इस प्रकार से अच्छे वाले वर्ड्स चाहिए, वोकेबलरी को अपने को स्ट्रॉन्ग करना है, इम्प्रूव करना है, तो मेरे चैनल को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन जो है उसे प्रेस कीजिएगा और जो नोटिफिकेशन आएँगे, अगर आप उसको सब्सक्राइब करते हो, प्रेस करते हो बेल आइकन को, तो वो नोटिफिकेशन आपके पास जैसे ही वीडियो अपलोड होगी तुरंत आपको मिल जाया करेंगे, ठीक है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। क्लियर, राइट? ओके, चलिए, take care, bye, good evening.